Hello everyone, welcome back to this beautiful platform Do us the Hub of Mechanical Engineering. So, in this video, we are going to talk about the Bernoulli-Lis equation. About the Bernoulli-Lis equation we are talking about, mainly not exactly we are going into that. हम बास बात करेंगे, Bernoulli-Lis equation कब स्टिस्पाही करेंगा? मतलो, कौन सा कौन सा condition ऐसा होगा, जिसके जो case में हम Bernoulli-Lis equation अप्लाई कर सकते. हर case में नहीं हो सकता, हाना? यहां पर बच्चे फस जाते हैं, कभी-कभी आप अगर इंटर्व्यू और वगरा खुछ देने के लिए जाएंगे नहीं तो कोई-कोई कुस्च आपको पुछेंगा, बख्या-ट, इनर्जी रिम şuुइट कॉण्टै यहां पर पूछेंगा क्या है, तब जाके यह equation satisfy होगा, यह हम भूल जाते हैं, तो यह जो भूला हुआ चीज को फिर से revise करने के लिए यह वीडियो है, so watch till the end of this video, okay, so भाई, assumption है, 5, assumption है, और है, लेकिन main जो है, मैं 5 को consider किया हूँ, first, flow is steady, steady होना चाहिए flow, second, flow is incompressible, third, flow is non-viscous और ideal, ideal flow जिसके बूला जाता है, flow is continuous and homogeneous, and fifth, velocity is uniform over the cross section, यह पांच, पांचों के पांच पॉइंट में जो जो टॉर्म आपको लगता है कि नया है, मतलब यह steady, यह incompressible क्या है, बिसकस क्या है, okay, and velocity is uniform क्या है, यह सब हो चुका है हमारा सिरीज में, में आपको मैं बोलूँगा, recommend करोगा कि आप इस channel का playlist में घुसिये, fluid mechanics के अंदर, पूरा का पूरा steady flow क्या होता है, incompressible, compressible क्या होता है, okay, विसकस and ideal flow क्या होता है, ideal flow क्या नाम क्या आपको मिलेगा, and in-in-from and non-in-from क्या होता है, सब कुछ मिल जाएगा and you guys will be understand everything over there, so I don't want to waste my time by repeating the contents, so मुझे perfectly content मतलब पूरा इसा नहीं की बास में बोलता रहोंगा, again and again and again, not like that, एक बार कर दिया है, मतलब, it's your duty to go into that, so it's all about my dear, इतना ही था आज के लिए, अगर आप, आपको ये वीडियो थोड़ा भी आच्छा लगा हो, तो आप जरूर कमेंट में कुछ भी लिखिए, क्या लगा, कैसा रहा, मतलब कुछ भी पढ़ना चाहते है, कुछ भी लिखिए, मुझे ये अच्छा लगता है, कि आप लोग को कमेंट पढ़के, रिपलाई देना, ठीके, तो आप लोग जरूर कीजिए, क्योंकि इतना एफट, अगर मैं आपके लिए लगा रहा हूं, तो आपका फ़र्ज है ये कि, आप तो थोड़ा लिखिए ना ये तो आपको नोट में कॉपी पर लिखना पड़ेगा, नहीं तो कमेंट करके अपना और जो कुछ जो चाहते हैं आपको डिस्कॉस हो, वो भी लिखना पड़ेगा, इसके बदा से क्या होगा, जो content बना रहा है, creator, उसके साथ आपका connection बन पाएगा, and जो content बन रहा है, उस है, happen that, ओके, ठीक है, इस वीडियो को आप जरूर शेयर केजिए अपने दोस्ते के साथ, आप विल भी back with another new lesson, till then, take care, bye.